सत्ता की बात हो या चुनाव की, BJP ने हिंदुत्व की डोर हमेशा से मजबूत रखी है, अपने साथ रखी है। लोकसभा चुनाव के बाद अब विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में BJP किसी तरह का कोई रिस्क लेना नहीं चाहती, क्योंकि लोकसभा चुनाव के परिणाम उसके इच्छाओं के, उसकी तैयारी के अनुरूप नहीं आए थे, या कह लीजिए कि जो उन्होंने कोशिश की थी, जो उन, उन्होंने तय किया था, उन मानकों पर लोकसभा चुनाव के परिणाम BJP के लिए नहीं दिखाई पड़े। एक तरफ जहां कांग्रेस के नेता rahul gandhi इस दौर में जातिगत जनगणना के मुद्दे को उठा रहे हैं और केंद्र की एनडीए की गठबंधन वाली मोदी सरकार को घेर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ यूपी के cmyogi adityanath की तरफ से आने वाले बयान BJP की भविष्य की राजनीतिक रणनीति के संकेत दे रहे हैं। यानी कि तैयारी दोनों तरफ से है, मुद्दे दोनों तरफ से हैं और BJP एक बार फिर हिंदुत्व के मुद्दे के साथ एक कसी हुई, सधी हुई सियासत करने के लिए तैयार है। और इस वक्त जो एक बड़े हिंदुत्व के चेहरे के रूप में दिखाई पड़ते हैं, वो दिखाई पड़ते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath। इसलिए भी शायद दक्षिण में भी चुनाव होता है तो उनकी डिमांड होती है। yogi adityanath ने जन्माष्टमी के कार्यक्रम में अपने संबोधन में जो बयान दिया था, उसी बयान ने यह स्पष्ट कर दिया कि BJP का कलेवर और तेवर दोनों ही बदल रहा है। cmyogi ने हिंदुओं को लेकर बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि हिंदू अगर बटेंगे तो कटेंगे, एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, यानी सुरक्षित रहेंगे। yogi adityanath लगातार यूपी के अलग-अलग जिलों का दौरा कर रहे हैं, जहां वो संबोधन भी करते हैं, भाषण भी देते हैं। उन भाषणों में हिंदुत्व, हिंदू, बांग्लादेश में हिंदू, हिंदुओं की एकता, इस तरह के कीवर्ड्स कह लीजिए कि जरूर दिखाई पड़ते हैं। सोशल मीडिया की भाषा में इसे कीवर्ड्स इसलिए कहते हैं क्योंकि यही पूरे एजेंडे के मुख्य बिंदु होते हैं। इसके चलते यह सवाल उठने लगा कि क्या BJP ने उत्तर प्रदेश में एक बार फिर देश को सियासत के लिए हिंदुत्व मोड में डाल दिया है। एक सवाल यह भी उठ रहा है कि क्या जिन yogi adityanath को चंद हफ्ते पहले लोकसभा चुनाव परिणाम माकूल न आने की वजह के चलते हटाने की हवा चल रही थी, अटकलें चल रही थी, वही yogi adityanath अचानक फायर मोड में कैसे दिखाई पड़ रहे हैं? क्या विपक्ष को मात देने के लिए पार्टी ने रणनीति में बदलाव कर दिया है? क्या ऐसा है? आपको याद होगा कि BJP को साल 2024 के लोकसभा चुनाव में सबसे बड़ा नुकसान उत्तर प्रदेश में ही हुआ है, जिसका जिक्र अभी हम शुरुआत में कर रहे थे। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के पीडीए गठबंधन ने यह नैरेटिव चलाया कि BJP अगर सत्ता में आई तो आरक्षण खत्म कर देगी, संविधान को खतरा है, पिछड़ा वर्ग विरोधी मानसिकता वाली ये पार्टी है। जातीय जनगणना के मुद्दे पर पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से लेकर लोकसभा में नेता विपक्ष रहे rahul gandhi लगातार मोदी सरकार पर हमलावर हैं इस वक्त। इस दौरान यूपी में yogi adityanath जाति से ज्यादा अपने बयानों के जरिए हिंदुत्व की राजनीति को मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं।
देश में इस वक्त विधानसभा चुनाव का माहौल है। jammu kashmir में 10 साल बाद वोटिंग हो रही है। हरियाणा विधानसभा चुनाव में हैट्रिक लगाने की तैयारी है, कोशिश है। लेकिन यूपी में yogi adityanath के सामने सबसे बड़ा टास्क आने वाले तीन चार महीनों में होने वाले विधानसभा चुनावों में उपचुनावों को लेकर तैयारी का है। 10 विधानसभा सीटों को लेकर बाई इलेक्शंस होने हैं यूपी में, जिसके लिए cmyogi ने मंत्रियों की टीम भी बना दी है, रणनीति बनाई जा रही है। खुलकर cmyogi हिंदुत्व की बात जोर जोर से उठा रहे हैं। लोकसभा चुनाव के बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख mohan bhagwat का गोरखपुर में पांच दिन का दौरा हुआ था। आपको याद होगा योगी जी से उनकी मुलाकात हुई थी। सूत्र ये भी कहते हैं कि पर्दे के पीछे से आरएसएस भी पूरी तरह से yogi adityanath का समर्थन कर रही है और यूपी के अलग-अलग विभागों के मंत्रियों के साथ होने वाली बैठकों में भी आरएसएस के नेता शामिल हो रहे हैं, जिसमें न केवल कार्यकर्ताओं की नाराजगी दूर करने की कोशिश हो रही है, बल्कि yogi adityanath के खिलाफ बनाए गए माहौल को खत्म कैसे किया जाए, इस स्ट्रैटेजी पर भी काम हो रहा है। उत्तर प्रदेश हमेशा से ही BJP के लिए हिंदुत्व की सबसे बड़ी प्रयोगशाला रहा है, इसलिए yogi adityanath का हिंदुत्व के मुद्दे पर आक्रामक होना BJP की नई सियासी रणनीति का संकेत है, जिसका असर पूरे देश में दिखाई पड़ेगा। माफियाओं और अपराधियों के खिलाफ बुलडोजर एक्शन लेना हो या फिर लव जिहाद के खिलाफ कानून बनाना हो, देश की BJP शासित राज्यों की सरकारों ने अगर किसी राज्य को फॉलो किया है तो वो है मुख्यमंत्री yogi adityanath का उत्तर प्रदेश। ऐसे में ये माना जा रहा है कि आने वाले वक्त में अगर BJP शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों और वहां के वरिष्ठ नेताओं द्वारा हिंदुत्व या हिंदुओं को लेकर आक्रामक बयान आते हैं तो yogi adityanath का ही असर होगा, क्योंकि वो तैयारी में है। जन्माष्टमी के दिन की अगर बात करें तो cmyogi adityanath ने हिंदुओं को लेकर बटेंगे तो कटेंगे वाला बयान दिया था, जिस पर कि पूरे देश में चर्चा हुई। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भी हिंदुत्व को धार देते हुए एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने यहां तक कहा कि रामकृष्ण की जय बोलनी ही होगी। मोहन यादव ने कहा था कि रहीम रसखान जैसे महान लोगों का हम गुणगान करते हैं और भारत की खाते हैं और यहीं की बजाते हैं। मोहन यादव ने यह भी कहा है कि यह नहीं चलेगा कि भारत की खान और कहीं का बजाना। अगर आप देखिए, जो बात हम कह रहे हैं कि अगर हिंदुत्व को लेकर दूसरे राज्यों के जो BJP शासित राज्य हैं वहां के नेता या मुख्यमंत्री एक्टिव होंगे तो उसके पीछे मुख्यमंत्री yogi adityanath ही होंगे, ऐसा कहा जा सकता है। कांग्रेस के नेता rahul gandhi इस वक्त किसी भी मुद्दे पर जाति अस्मिता का जिक्र करके BJP को घेरते हैं। उनके हर बयान में जाति की बात होती है। हाल ही में वो खूब ट्रोल भी हुए हैं जब उन्हें, जब उन्होंने ये कहा था कि मिस इंडिया के कंपटीशन में मैं देख रहा था कोई दलित नहीं, कोई अल्पसंख्यक नहीं, वगैरह वगैरह। हर ऐसे मुद्दे को वो घेरते हैं BJP को जिसमें कि जाति की बात होती है। हालिया यूपीएससी लेटरल का मामला जो था उसमें जाति से जुड़े मुद्दे को उन्होंने उठाया, BJP बैकफुट पर नजर आई, BJP ने अपने इस फैसले को वापस लिया। अच्छे से BJP ये जानती है कि उसका उदय ही हिंदुत्व की बिसात पर हुआ है, इसको अगर छोड़ा तो मामला गड़बड़ हो सकता है।
उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनाव में महज दो सीटें जीतने वाली पार्टी अगले एक दशक में उत्तर प्रदेश समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में सत्ता पर काबिज हो गई थी और इसलिए अब ये माना जा रहा है कि BJP धीरे धीरे अपने पुराने हिंदुत्व वाले कलेवर में लौटती हुई नजर आएगी। चुनावी पंडितों की माने तो मंडल की राजनीति को कमजोर करने के लिए लालकृष्ण आडवाणी के रथ यात्रा वाला हिंदुत्ववादी कार्ड BJP के लिए सफल रहा था। अपने हिंदुत्ववादी कार्ड के जरिए ही एक वक्त BJP इतनी मजबूत हो गई थी कि समाजवाद की बात करने वाले नीतीश कुमार से लेकर शरद यादव, रामविलास पासवान जैसे नेता भी एनडीए के तहत BJP के खेमे में आ गए। यही वो हिंदी हिंदुत्व और हिंदू की बात थी जिसको कि BJP अपने आप को एक एजेंडे के रूप में लेकर हथियार की तरह इस्तेमाल करती रही और मजबूत होती रही। इन सब के चलते एनडीए के तहत पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी ने पांच साल पूर्ण बहुमत की सरकार चलाई। उसके पीछे भी यही हिंदुत्व की धार वाली बात थी। लाल कृष्ण आडवाणी ने जब ये चीजें शुरू की थी रथ यात्रा के जरिए, बड़े-बड़े चेहरे BJP के साथ शामिल हुए और वाजपेयी की सरकार भी पूरी तरह से चली। BJP के एक धड़े में लोकसभा चुनाव के बाद यह भी कहा जाने लगा कि पीएम मोदी का सबका साथ सबका विकास वाला फॉर्मूला पार्टी के लिए नुकसान की वजह बना, क्योंकि नए समीकरण साधने की धुन में पार्टी आलाकमान ने अपने पुराने वोट बैंक को तवज्जो नहीं दी, जो कि उसे केवल इसलिए वोट करता था क्योंकि पार्टी हिंदुत्व को लेकर मुखर थी। ये चर्चा भी तब उठी थी जब पीएम मोदी ने सबका साथ और सबका विकास की बात कही थी। खैर, पीएम मोदी वैसे तो खुले तौर पर हिंदुत्व को लेकर कुछ नहीं बोलते, लेकिन हालिया बांग्लादेश कांड में जिस तरह से उन्होंने एक दो नहीं बल्कि कई बार बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ हो रहे अत्याचारों का जिक्र किया था, वो बयान कूटनीतिक भले रहा हो, लेकिन उसका संदेश खास तौर से बहुसंख्यक वर्ग के लिए था। ये और इस तरह की तमाम घटनाएं और बयान बताते हैं कि एक बार फिर BJP अपने हिंदुत्व के एजेंडे पर लौट रही है। चाहे मोहन यादव हो, चाहे हेमंत बिस्व शर्मा हो, चाहे yogi adityanath हो, सभी हिंदुत्व को धार देने वाले बयान और स्ट्रैटेजी पर काम कर रहे हैं। लोकसभा चुनाव के बाद या लोकसभा चुनाव के असंतोषजनक परिणाम के बाद ये कह सकते हैं विधानसभा चुनावों के लिए तमाम जो राज्य हैं वो तैयार हैं और उससे पहले BJP जमकर अपने हिंदुत्व की पिच पर उतरने की तैयारी कर रही है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।